पुरानों के अनुसार गाय में सभी देवताओं का वास माना गया है हिंदु धर्म में गाय को एक महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है गाय के दूद को अम्रित कहा गया है वहीं दूसरी और पहली रोटी गाय के लिए निकालने का भी विधान है आईए जानते हैं कि प्रतिदिन गाय को रोटी खिलाने से क्यालाब मिलते हैं ऐसा माना जाता है कि गाय को रोज रोटी खिलाने से व्यक्ति के हर मनोकामना पूरी होती है साथ ही इससे घर में सुख समृद्धी भी बनी रहती है साथ ही गाई को रोटी खिलाने से जीवन में तरक्की के रास्ते खुल जाते हैं सभी महत्वपूर्ण काम बनने लगते हैं गाई माता के रोज पैर छुकर अपने दिन की शुरुआत करने से आर्थिक समस्या दूर होती है ऐसा मना किया है कि सुबा शाम गाई के नाम का घी का दीपक जलाने से और गाई को रोटी खिलाने से घर में मौजूद सभी वास्तु दोश दूर होते हैं रोजाना गाई को रोटी खिलाने से negative energy दूर होती है और घर में सकारात्मक उर्जा का संचार होता है. साथ ही रोज गाई को रोटी खिलाने से जाने अंजाने में किये गए पापों से मुक्ती मिलती है. गाई को दी जाने वाली रोटी के साथ आप चीनी या गुर्वी दे सकते हैं अगर आपके घर शुधर शाकाहारी भोजन बनता है तो आप वह भी गाई को खिला सकते हैं ध्यान रहे कि गाई माता को कभी भी सूखी रोटी नहीं खिलानी चाहिए इससे आपको रोटी खिलाने से मिलने वाला पुण्य प्राप्त नहीं होता गाई को देने वाली रोटी में हल्दी लगाने से आपको शुबफल प्राप्त होता है ज्योतिश शास्त्र के अनुसार यदि आप गाय को रोटी खिला रहे हैं तो उसमें एक चुटकी हल्दी मिला दे ऐसा करने से उसका लाब कई गुना बढ़ जाता है हल्दी का संबंध भी ब्रहस्पती ग्रह से माना गया है इसके अलाबा हल्दी को मंगल ग्रह का प्रतीक भी माना गया है इस उपाय से कमजोर मंगल और कमजोर ब्रहस्पती को मजबूती मिलती है